Hey guys, Assalamu alaikum, subscribe, like, hope you guys are very good, I am Rania, I am Rohan and you are watching Hindustani Couple Reaction, so now we have a new video, this video's title is Iran May Mujizah, so this video is very interesting, you should watch this video, it's very interesting video, you should watch this video, it's very interesting, so let's start without any time is it he is gonna be biscuit? Allah, ha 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 ha, ha, ha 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 ha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ये हगुया ने कई इंटरनेशनल मुकाबलों में शिर्कत की है इनका कहना है कि आप हिव्ज और शान नुजूल के सिल्सले में बिना किसी लिहाज और रियायत के तेजी के साथ सब्सक्राइए एक मौजवी सवाल दरियाफ्त करूंगा फिर एक बात अर्ज करो और दीगर हजरात प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं जंग में गुरूर हम अभी आपको सफा नंबर बताएंगे आप सिर्फ सफे की अब्तदा पढ़ें सफा नंबर दो सो तिर पन अगला सफा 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 आप चूप गए आप सफा दूसो एक सट पर हैं वलकद जालना सफा नंबर दो सो तिर सट की अब्तदा माशाइलला बाजाईला इनके होसला व्जाइ कीजिए मैं पेशकुश करूंगा कि जड़ा सा सख्त सुआल कीजिए पहले पेश से पुराण मजीद की अिबतरा की तरफ चलें हर सफ़े की अिबतरा कौराण की अिबतरा की तरफ सफ़ा नम्बर 23 सुर्य मुभारिक आफूर्द 12 इससे पहला सफ़ा इससे पहला इससे पहला इससे पहला इससे पहला एक पेशकेश है हम अक्सर रविश को इस्तेमाल कर सकें इसके लिए जरूरी है कि एक ऐसा शखस हो जो इन तमाम रविश और सब्क पर मसल्ट हो सफ़ा नंबर दो सो एक्यान नबे सूरे मुबारक इसरा है पारा नंबर पंदरा किस तरफ है दाहिली तरफ है सफ़े की अब्तदा सफ़े के आखिर किया है सफ़े के आखिर में क्या लवज है सफ़े की अब्तदा बात का सफ़ा इसके बाद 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 कि वाद कि सामवात दोसो सफ़ अभां ऑजाये और बताएए किस आयत पर खत्म हो रहा है उस्ताद हम कि सफ़े पर थेुज़ और ये सफ़ा नंबर Esta किस आयत पर खत्म हो रहा है? दो सुस्वाइ बाद बिस्मिल्हाराइब रहा है अलम तरा अनलाह सखरा मैं चाहता हूं वो उसलूब और तरीक अजम हों जो हकीकतन एक मुश्किल रविश है वो तरीका जिसमें हम कुरान मजीद के दर्मियां से अब्ददा और आखिर की तरफ पढ़ते हैं सूरे मुबारक अन्फाल पारा नमर नू सफ़ा 181 सफ़ा 182 सफ़ा 189 दो सफ़ा पहले दो सफ़ा बाद 184 चार सफ़ा पहले सफ़ा 117 सफ़ा 1175 सफ़ा 188 सफ़ा 1173 सफ़ा 1190 का ये होसला अवजाई का वकाम नहीं है बरक्स किलावत कीजिए किसी सफ़ा का नमबर पूछिए एक हर्फ से शुरू करता हूँ फिर हर्फ बहर्फ पल्टेंगे सफ़ा नमबर 434 गरीब मकान मिन उखदू वा फ़त फला फज़ा इद तरा लवा गरीब समीः इननहू रब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब् ये वाकियान एक मुजिजा है कोई भी सफ़ा में खोलूँ एशारा करूँ फौरण जनाब हगोयान उसे बता देते हैं किसी को भी कुरान सौब दें वो कोई सफ़ा खोले कोई मुश्किल नहीं है आप खुद या हाजरीन में से कोई भी जनाब हगोयान उसे बिसमल्ह जनाब हगोयान उसे ब्समल्ह विए अपने जनाब आप गुयान बिसम लाह आप तयार है ना आप तयार है ना जनाब हागोयान बहुत खुब, माशाला, माशाला हम भी कुछ नहीं, तो तर्तीब के साथ पुर्ण मजीद को हिफ्ज कर सकते हैं जब एक जहन पुर्ण मजीद को रिवर्स में लवज पर लवज पर सकता है तो हमें समझता हूँ कि इससे लोगों को पुर्ण मजीद हिफ्ज करने का और सलामी देगा दूली दो बलक्ता या अवार जो लोग करते हैं कि मैंने रेइडिंग करते हैं पाता ओने कैसे करते हैं वैसे सामने वाले से औंगली रखे और ये उनकी मैंने को रेडिंग कर रहें क्या कुछ पावज भाज है करना चाहूंगी कि वह जो ऐसे फाइदे के लिए यह सारी चीज़े यूज करते हैं वह एक अलग तरफ है लेकिन यह जो जो यह भाई है और यह मतलब सच में मौजज़ा है कि सामने वाला सिर्फ फिंगर रख रहा है और यह बता दे रहे हैं कि वह किस पर फिंगर क्या है और हैं रिपीट पढ़ना 200 पेज के बाद का 200 पेज के पहले का जो अचार पेज के बाद वह सबक्राद कर सकते हैं हमकि एसा है कि 114 खुरे तो एक सूरा सबको याद है मतलब वैसा हो सतने नौर्मल चीज़ यह तो सच में मौज़जा है यह एकदम जादू ही है लग यह था द और दूसरी तरफ ऐसे लोग पैदा हो रहे हैं जिने पूरा कुरान सरी व्याद में तो ऐसे लोगों कैसे मिटा सकते हैं और यह सुच पर आपने वारी क्रेटर के तरफ से की देखो तुम लोग चाहा की भी मेरी किताब जो है जो है के कितासे हैं पहली मिदम शॉकिंग था और रॉंटे खड़े हो गया ना रियली यह सोच कि भी क्या इतना सब कैसे याद कर सकते है कोई भी नॉर्मल नहीं था यह लिकिन यह उस चीजों का गलत फैदा नहीं हो था रहे लोगों को ब्योकु बनाने के यह ठगी करने के लिए यह चीज में बहुत अच्छा लगा इरान के कोई भाई है यह गलत यू नहीं कर रहे हैं चीजों का बहुत सहीं उसकता है कि माइंड रीडिंग की ट्रिक भी नहीं हो सकता है यह क्रिएटर के तरफ से एक इनको पावर हो के मतलब दुनिया के सामने आके तुमको बताना है कि देखो मैं म मुझे पूरी कुरान याद है तुम लोग मिटाना भी चाहते हो लेकिन दिल से नहीं मिटा सकते हैं तो इंसानों कैसे मिटाओं जिनके दिमाग में पूरा दिल में कुरान सरी की हर एक सूरा याद मतलब तुमसे यह था वीडियो आप क्या सोस्ते है वीडियो के बारे में जरू कमेंट करताना और सुवान अल्ला तो जरूर लिखना कमेंट मॉक्स में और अगर आप इस वीडियो पे न्यू होगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना इन चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नौटिफिकेशन और पर साट कर देंगें मिलते नेक्श वीडियो में त